हेलो बच्चों, मैं हेमंत प्रजापति आप सबका स्वागत करता हूं आपकी अपनी प्यारी सी चैनल H.P chemistry classes में। डियर बच्चों, आज हम class 12th के विलयन लेसन्स के इम्पोर्टेंट 20 objective question को लेकर आया है। कम से कम 20 विकल्पी क्वेश्चन हैं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो आपके सिलेबस से रिलेटिव हैं, जो आपके बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड हैं। आपको पता हो 7 मार्च को जो परीक्षा होनी है आपकी, उससे संबंधित हम आपके लिए नुम-, अ, कुछ objective question लेकर आए हैं। अतः बच्चों, आप इन objective क्वेश्चनों को अच्छे से पढ़ें और दूसरों को भी वीडियो को पहुंचाएं, जिससे आपको और उनको दोनों को फ़ायदा हो सके और कुछ थोड़ा सा फ़ायदा हमें भी हो सके। ठीक है बच्चों, चलते हैं हम पहले क्वेश्चन पर। शुद्ध जल की मोलरता है, तो डियर इस क्वेश्चन को आप स्टार पॉइंट बना लें, इस बात को ध्यान देना। ये क्वेश्चन बहुत आता है कि शुद्ध जल की मोलरता कितनी होती है। ठीक, तो आपको पता होना चाहिए मोलरता इक्वल फॉर्मूला होता है डियर बच्चों, 1000 गुणा small W upon M into V, लेकिन किसमें, एम एल में। आपको पता होना चाहिए कि मोलरता कहलाती है कि 1 लीटर आयतन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या मोलरता कहलाती है। 1 लीटर आयतन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या मोलरता कहलाती है। अब 1 लीटर की बात है, यहाँ आपको क्या क्या चाहिए, डब्ल्यू भी चाहिए, एम भी चाहिए, बी भी चाहिए, तो शुद्ध जल की मोलरता भी याद करनी है। ठीक, तो मात्रा हम मान लें सपोज दैट डब्ल्यू बराबर, देखो आयतन मानना है तो आयतन we equal मान लो 1 लीटर। ठीक, 1 लीटर का मात्रा अगर एम एल में कहें तो 1000 एम एल। एम की बात कहें तो एम क्या है आपका एच टू ओ। अणुभार निकालेंगे एम का के लिए तो कितने का 18, तो डब्लू आ गया, डब-, बी डब्लू क्या मानेंगे 1 ग्राम पर मोल के हिसाब से एम एल के हिसाब से मानेंगे, तो डब्लू की जगह पर 1 रख देंगे और एम की जगह पर 18 रख देंगे, बी की जगह पर 1000, हल करेंगे तो आपका समथिंग आंसर आएगा ये वाला पचपन दशमलव पचपन अर्थात छप्पन आता है। ठीक है, यहाँ आपका सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट है, इनको करने का प्रयास करने का। आइए दूसरे क्वेश्चन की बात करें कि 10 लीटर दशांश एम बाई टेन घोल के लिए घुल की मात्रा क्या होगी। 10 लीटर अर्थात वॉल्यूम आपका कितना दिया है, 10 लीटर। घुल की मात्रा आपको मतलब है डब्लू ज्ञात करना है। एम बाई टेन मोलरिटी कितनी है, मोलरता कितनी है, एक बटे दस। ठीक, सूत्र लगा देंगे, सूत्र लगा दें small W upon M into V, लेकिन बी अब हमने किसमें लिया है, लीटर में, इसलिए यहाँ पर हमने एक हज़ार लगा। डब्लू कितना है आपका निकालना है, बराबर में क्या होती है, मोलरता, तो डब्लू कितना है डियर निकालना है। एम कितना है डियर आपका, स्मॉल एम अणुभार किसका निकाल, स्मॉल एम अणुभार नहीं है आपके पास, क्या निकालना है देख ले थोड़ा सा एक मिनट। हाँ सीधे सीधे सवाल लगा सकते थे यार इसमें, नहीं इसको छोड़िए, इन चीज़ों को अलग करके सीधे सीधे सवाल लग सकते हैं। कैसा, डब्लू बाई एम को क्या मान लें आप, एन बाई, तो इसको थोड़ा अलग करके देख समझाएं हम दोबारा। डब्लू बाई एम क्या मान लें, एन, और बी आपका है ही, और बराबर एक बटे दस। तो एन कितना है, एन निकालना है आपको, बी आपका कितना है, बी आपका कितना है, दस ही है, ठीक, और इक्वल टू एक बटे दस, तो दस से दस गया तो एन बराबर कितना आ जाएगा आपका, एक मोल आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि डब्लू और कुछ दिया नहीं था यहाँ पर, इसको निकालना है आपको। ठीक है, घुल की मात्रा अर्थात कितने विलेय हैं ये निकालना था आपको। समझ बात आ गई। जब डब्लू बाई एम को हमने क्या माना, एन, और बी आपका बी है ही, तो बी एन दिया, एन का मान का एन को निकालना है तो एन जाके था, बी आपका दस लीटर यहाँ था, दस लीटर यहाँ, और एक बाई टेन रखते हैं, एन बराबर एक मोल आएगा, अर्थात ये आपका सी राइट आंसर होगा दूसरे का। आइए थर्ड पोजीशन पर हम बात करें। आइए क्वेश्चन कहता है तीसरे कि निम्न में कौन सहजात गुण है। सहजात गुण का मतलब है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज आपको पता होगी मेरे हिसाब से क्या होती है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी चार हैं आपकी, चार हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। एक तो परासरण दाब, ठीक, और दूसरी है आपका वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन। और तीसरी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज है आपकी वन परासरण दाब, दूसरी वाष्प दाब का अपेक्षित होना, तीसरा है क्वथनांक का उन्नयन और चौथी है हिमांक का अवनमन। ये चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं आपकी, परासरण दाब, वाष्प दाब का अपेक्षित अवनमन, क्वथनांक का उन्नयन, हिमांक का अवनमन। ये चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मतलब है चार पर आपकी अणुसंख्य गुणधर्म है जो विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करते हैं। इनमें क्वेश्चन वही पूछा कि कौन सा सहजात गुण है अर्थात कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज है, तो सहजात गुण आपका पहला ही है तीसरे का। ठीक है, सहजात गुण का मतलब होता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, या हिंदी वर्ड में और अच्छे से बोलते हैं अणुसंख्य गुणधर्म। और अणुसंख्य गुणधर्म वे गुणधर्म कहलाते हैं जो अणुओं की संख्या पर निर्भर करते हैं। ठीक है बच्चों, समझ चुके हैं आप आंसर क्वेश्चन को। आइए हम अगले चौथे क्वेश्चन पर बात करें। आइए क्वेश्चन कहता है यदि KCl जलीय का घोल 100% विघटित होता है, मतलब जो KCl है इसके जलीय विलयन का मतलब है इसके एक्वस सॉल्यूशन को हम देखें तो यह 100% डिसोसिएशन हो जाता है, 100% घुल रहा है। इस स्थिति में वान हाफ गुणांक क्या होगा? तो इसका वान हाफ गुणांक निकालें तो इसको मान लीजिए वन और इसके वियोजन की मात्रा यह भी अल्फा, वो प्रारंभ में यह जीरो होगा और यह भी जीरो होगा, और कुछ समय बचा वन तो माना ही था वन में से अल्फा गया तो यहाँ पर अल्फा और यहाँ पर, तो वियोजन के पूर्व अणुओं की संख्या क्या थी, वो वियोजन के बाद अणुओं की संख्या क्या है, one minus alpha plus alpha plus alpha upon वियोजन के बाद अणुओं की संख्या, तो वियोजन के बाद वन और जीरो एंड जीरो, तो टोटल क्या होगा, अल्फा से आपका अल्फा गया, अब अब ये आपका बचा वन प्लस अल्फा, तो इधर लिख दीजिए वन प्लस अल्फा, दोबारा सही से लिख रहा है हम, ठीक। हम्म, तो वन हाफ गुणांक जो होता है उसे लिखते हैं स्मॉल आई से, तो स्मॉल आई बराबर निकलेगा आपका वन प्लस अल्फा, और आपको पता है जब हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ वियोजित होती है तो उस स्थिति में अल्फा बराबर होता है एक, तो यहाँ वन और प्लस अल्फा का मान एक इक्वल तो टू, यहाँ आंसर कितना आएगा दो, राइट आंसर। ठीक है, किसी भी चीज़ का वान हाफ गुणांक ज्ञात कर सकते हैं डियर। ठीक है, चलें अगले क्वेश्चन पर, चौथे नंबर पांचवें नंबर पर आए हम।
ठीक है, किस ताप का प्रभाव, मतलब किस पर ताप का प्रभाव नहीं पड़ता है, इस बात को जान लेंगे हम अभी। क्वेश्चन कहता है किस पर ताप का प्रभाव नहीं पड़ता है? सामान्यता, मोललता, ये तो क्वेश्चन अजीब है ये वाला, ये, ये अलग करो विकल्प। मोललता या मोल प्रभाव पर ताप का प्रभाव नहीं पड़ता है। मोलरता, देखो मोलरता पर तो ताप का प्रभाव पड़ेगा डियर, और फॉर्मलता पर भी ताप का प्रभाव पड़ता है। नहीं पड़ता कहा तो आपकी जो मोललिटी एंड मोल फ्रैक्शन, यह जो दो है आपके, इन पर ताप का प्रभाव नहीं पड़ता, यही इसलिए ये राइट होगा और ये हमारे दो रॉन्ग हो जाएंगे। ठीक है, पांचवें कंप्लीट हुआ। आइए छठवें क्वेश्चन पर चले हम। क्या कहता है, प्रोटीन तथा पॉलीमर का आणविक द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए सबसे उपयुक्त विधि क्या है? प्रोटीन और पॉलीमर का आणविक द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए उपयुक्त विधि कौन है? परासरण दाब है कि हिमांक में अवनमन है कि क्वथनांक में उन्नयन है और कि सा, आ, सापेक्ष दाब में अवनमन। प्रोटीन और पॉलीमर का आणविक द्रव्यमान ज्ञात करने की कौन सी विधि सबसे अच्छी उचित मानी जाती है? तो आपके जो परासरण दाब है या प्रोटीन और पॉलीमर जो बहुलक हैं उनके मॉलिक्यूलर वेट करने की सबसे उच्चतम अच्छे से अच्छा मेथड है परासरण दाब। ठीक है, आइए सेवन पॉइंट के बारे में हम बात करें तो देखिए क्वेश्चन ने कहा घोल का सहजात गुण होता है, मतलब जो घुलता है उसका सहजात गुण, सहजात गुण का हमने पहले बताया ना आपको, कॉलिगेटिव, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, जिसे हम बोलते हैं अणुसंख्य गुणधर्म। क्या बोलते हैं इसे हम? अणुसंख्य गुणधर्म। इस बात ध्यान देना, इसे हम क्या बोलते हैं? अणुसंख्य गुणधर्म। ठीक है, आइए तो अणुसंख्य गुणधर्म हमने बताया था जो विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करे, ना कि मोलरता पर ना नॉर्मलता पर। आपकी व्युत्क्रमानुपाती होते एक बटे घुल का अणुभार, मतलब जितने वो घुलते हैं। ठीक है, ये आपका ध्यान देना है। आठवें नंबर पर आइए, क्वेश्चन कहता है निम्न में कौन एंटीफ्रीज का काम करता है? एंटीफ्रीज का कौन काम कर रहा है, क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है।
ठीक है, कौन एंटी फ्रीज का काम कर रहा है? ईथर करता है डियर, कि एसीटोन, एसीटोन है, हाँ ये गलत है, और कि एथिलीन ग्लाइकोल करता है, कि सभी करते हैं। एंटी फ्रीज का काम कौन करता है? तो एंटी फ्रीज की बात करें तो आपका जो होता है वो एथिलीन ग्लाइकोल करता है। क्या करता है एथिलीन? इसका फॉर्मूला हम आपको बता दें, C H two O H single bond C H two O H, ये आपका एथिलीन ग्लाइकोल है। यह एंटी फ्रीज का काम करता है एथिलीन ग्लाइकोल। ठीक है, एथिलीन ग्लाइकोल का, एथिलीन ग्लाइकोल जो है वो एंटी फ्रीज का कार्य करता है आपका। सी राइट आंसर है। ठीक है, आइए नौवें नंबर के क्वेश्चन पर ले बात कर लें हम। ठंडे प्रदेश में कार के रेडिएटर में पानी के साथ एथिलीन ग्लाइकोल डाला जाता है। अभी आपको बताया ना, एथिलीन ग्लाइकोल एंटी फ्रीज का कार्य करता है। ठंडे प्रदेश में कार के रेडिएटर में पानी के साथ एथिलीन ग्लाइकोल मिलाया जाता है क्योंकि वो फ्रीज नहीं करता उसको। का लिखो, ठंडा पा-, ठंडा में पानी के हिमांक को घटाता है और गर्मी में क्वथनांक को बढ़ाता है। ठंड में, ठंडा नहीं है, ठंडा होना चाहिए। और राइट आंसर आपके यही है कि गर्मी में क्वथनांक को बढ़ाएगा और ठंड में हिमांक को घटाएगा। मतलब हिमांक को घटाने का मतलब है वो वहाँ पर जमने नहीं देगा। ठीक है, एथिलीन ग्लाइकोल काम यही होता है। अगला क्वेश्चन आप देख लें कि इनमें से कौन राउल्ट नियम से धनात्मक विचलन प्रदर्शित करता है। आपको बता दें राउल्ट के नियम से धनात्मक विचलन प्रदर्शित करने का मतलब है, पहले क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए, पहले एक बात ध्यान दे लीजिए, यूपी बोर्ड जो आपका साई ताई वो बाईस फरवरी से, जो आपके बाईस फरवरी से एग्जाम प्रारंभ हो रहे हैं, उन एग्जामों में जो आपका सात मार्च को अंतिम एग्जाम है जो हम आपको पढ़ा रहे हैं वो है chemistry. उसमें ये ध्यान दे लीजिए कि राउल्ट का नियम निश्चित समझ के रखिए आप, ये ध्यान दे लीजिए आप। ठीक है, तो ये दस इसको जरूर जाना है। राउल्ट धनात्मक विचलन, ये कुछ एग्जाम्पल आप याद अवश्य कर लीजिए। बेंजीन और क्लोरोफॉर्म का जो मिश्रण होता है धनात्मक विचलन प्रदर्शित करता है, और बेंजीन, एसीटोन, एथेनॉल और इसके इस सभी के सभी आपके ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं। बेंजीन और क्लोरोफॉर्म धनात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं, बाकी सभी ऋणात्मक। ये एग्जाम्पल को याद कर लेना। कौन अणुसंग गुणधर्म नहीं है? अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया है कि अणुसंग गुणधर्म का मतलब है कि विलयन जो विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करते हैं। आपको समझा भी चुका हूं मैं।
ठीक है, क्या क्या है? हिमांक में अवनमन अणुसंख्य गुणधर्म है कि नहीं है, मतलब परासरण दाब क्वथनांक में। देखो आपको मैं चार अणुसंग गुणधर्म सबसे पहले बता चुका हूँ, हिमांक में अवनमन, क्वथनांक में उन्नयन, परासरण दाब, वादा का अपेक्षित अवनमन। लेकिन हमने आपको ये नहीं बताया, अर्थात यही आपका राइट आंसर है। मोलल उन्नयन स्थिरांक, अणुसंख्य गुणधर्म, सहजात गुण या कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज नहीं है। ठीक है, आइए बारहवें नंबर पर क्वेश्चन कहता है पंद्रह ग्राम ग्लूकोज बीस ग्राम जल में घोला गया, विलयन की भार प्रतिशतता बताइए। भार प्रतिशतता मतलब है डब्ल्यू बाई डब्ल्यू परसेंटेज पूछ रहा है, तो सूत्र होगा क्या, विलेय अपॉन विलयन इंटू हंड्रेड, यही तो होगा, विलेय अपॉन विलयन इंटू हंड्रेड। विलेय कितना है, पाँच ग्राम ग्लूकोज बीस ग्राम जल में घोला गया, तो पाँच ग्राम, ये तो कम मात्रा है तो पाँच होगा विलेय। विलयन क्या, ये तो विलायक है, तो पाँच प्लस बीस कर दो, तो विलेय प्लस विलायक हो गया, और सौ का गुणा कर दीजिए, तो पाँच बटे पच्चीस इंटू हंड्रेड, तो पच्चीस चुको सौ और पाँच चुको बीस, बीस परसेंट आपका आंसर आ जाएगा, है, है बारहवा का। ठीक है, देख लीजिए। आइए थर्टी क्वेश्चन में, तेरहवा नंबर क्वेश्चन में देखिए, H three P O three एक है, ये भैया द्विभास्मिक अम्ल है। कैसा है? द्विभास्मिक अम्ल। आइए फोर्टी नंबर को जाना, कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता? अभी आपको बताया मोललता और मोल प्रभाज, मोललता और मोल प्रभाज ये दो ऐसे हैं जो ताप के द्वारा कभी प्रभावित नहीं होते, इसलिए आपका ये राइट देना, मोललता और मोल प्रभाज। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, मोललता किससे द्वारा प्रति, ग्राम प्रति लीटर से कि लीटर प्रति मोल से कि मोल, मोल प्रति लीटर से कि मोल प्रति किलोग्राम। मोललता जो प्रदर्शित होती है वो मोल प्रति किलोग्राम से होती है। क्यों होती है? क्योंकि मोल मतलब एक क्वेश्चन परिभाषा बनती है कि एक हज़ार ग्राम विलायक में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या, एक हज़ार ग्राम विलायक में करना है तो एक हज़ार ग्राम विलायक का मतलब है एक किलोग्राम, जब किलोग्राम आ गया तो मतलब यही होगा मोल प्रति किलोग्राम। ठीक है, कौन सा राइट आंसर इसका आपका? यही है आंसर, पंद्रह को डी। आइए सोलहवें नंबर के क्वेश्चन पर हम बात करें आपसे।
क्वेश्चन कहता है विद्युत अपघट्य का उदाहरण है, चीनी है कि सोडियम एसीटेट है कि यूरिया है कि बेंजीन है। तो विद्युत अपघट्य का मतलब है जिसमें धनायन और ऋणायन ये दो चीजें हो सकती हैं। तो विद्युत अपघटन वही होगा, चीनी आपका होगा नहीं, चीनी का विद्युत अपघटन होता ही नहीं है, ना यूरिया का होता है ना बेंजीन का होता है। बचा सोडियम एसीटेट अर्थात C H three C O O N A. ये मैं देखा तो सी एच थ्री चलो माइनस का होता है, ये पॉजिटिव होता है, तो हो गया ना सोडियम एसिड विद्युत अपघटन उदाहरण। सत्तर देखिए, जलीय विलयन के ताप में वृद्धि करने में करने पर, जलीय विलयन के ताप में वृद्धि करने पर उसमें कमी आती है। किसमें कमी आती है? मोलरता बढ़ाने में कमी आ जाती है, मोलरता घटाने में कि मोलांश का डब्ल्यू बाई डब्ल्यू क्या कहता है वो? तो यहाँ आप जानना मोलरता बढ़ाने में कमी आ जाती है। ठीक है, मोलरता बढ़ाएंगे तो तापमान वृद्धि करने से ही घट जाएगा। अच्छा क्वेश्चन नहीं था वो। अणुसंग गुणधर्म नहीं है। आप देखो बच्चों बार बार कहा, मैं आपको पहले भी कह चुका था अणुसंग गुणधर्म का स्टार पॉइंट मान के चलिए, दोबारा कहता हूँ, एक अणुसंग गुणधर्म आपके लेसन से क्या पता निश्चित ही आएगा। बात समझ में नहीं समझ रही मेरे को? अणुसंग गुणधर्म नहीं है तो हिमांक का अवनमन नहीं है कि क्वथनांक का उन्नयन कि प्रकाशीय क्रियाशीलता के बाद का अपेक्षा अवनमन। तो ये हिमांक का अवनमन है, क्वथनांक का उन्नयन है, बाधा का अपेक्षा होना है, लेकिन प्रकाश की क्रियाशीलता नहीं है। ठीक है, यही गलत है, तो यही आपका राइट आंसर, बाकी सब गलत हो जाओ क्वेश्चन की अकॉर्डिंग। उन्नीस नंबर का देख लीजिए, बात बीस क्वेश्चन मैं लेकर आया था आपको। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। ठीक है, कहा लिखो ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल विलयन की मोलरता क्या होगी? मोलरता तीन एम है, नॉर्मलता नॉर्मलता बराबर होता है, नॉर्मलता बराबर होता है मोलरता गुणा क्षारकता या क्षारीयता। तो मोलरता कितनी है? तीन, और तो फोर्स की क्षारीयता होती है तीन, तो टोटल हो गई कितनी? नौ। तो यहाँ नौ है, उन्नीस का, हाँ दिखाई दे रहा है नाइन है। ठीक है, नाइन नॉर्मलता हो जाएगी आपको एन लगा के। आइए लास्ट क्वेश्चन पर हम आपसे बात कर ले रहे हैं। किसी विलयन के 200 एम एल में 2 ग्राम एन ओ एच घुले हैं, मोलरता क्या देखो अभी बताया, मोलरता क्या हो गई? अगर एम एल में दिया है तो एम एल के हिसाब लगा एक हज़ार गुणा small W M into B, एम एल में है तो एक हज़ार, स्मॉल डब्ल्यू कितना है दो ग्राम और आयतन कितना है दो सौ। अब रहा एन ए एच को बाहर नहीं निकाला तो एन एच को बाहर निकाल लीजिए। एन ए का कितना होता है तेईस, ओ का कितना हो सोलह और एच का कितना हो एक, टोटल हो जाएगा आपको फोर्टी। तो यहाँ लगाइए चालीस, दो सौ से काट दीजिए पाँच दे जाएगा और पाँच से काट लिए आठ दे जाएगा आठ, और दो से काट दीजिए चार दे जाएगा तो एक बटे चार बचेगा। एक बटे चार का मतलब है जीरो पॉइंट टू फाइव, बीस का ए, बीस का ए। समझ रहे बात मेरी बात को? तो बीस का ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आइए तो आप देख लीजिए ये आपके कंप्लीट क्वेश्चन हो चुके हैं। ठीक, इनको जितना हो सके आप अच्छे से रिवाइज कीजिए। ठीक है, और समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर दीजिए। आपसे फिर मिलते हैं। जय हिंद।